लोकसभा में गृह मंत्रालय द्वारा पेश की गई एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2000 में 11 लाख से ज़्यादा साइबर हमले हुए, जबकि वर्ष 2019 में साइबर हमले 4 लाख थे, यानी एक वर्ष में साइबर हमलों की संख्या तीन गुना तक बढ़ गई। नमस्कार, मैं हूँ सोनम सिंह। आज की वीडियो में जानेंगे साइबर हमले और उनके समाधान क्या हो सकते हैं। भारत उन पाँच देशों में शामिल है जहाँ सबसे ज़्यादा साइबर हमले होते हैं। मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट का इस्तेमाल बढ़ जाने से साइबर हमले में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। लेकिन देखा जाए तो साइबर हमले केवल भारत में ही नहीं, पूरी दुनिया में बढ़े हैं और पूरी दुनिया इन साइबर हमले से बचने के उपाय भी ढूंढ रही है। वहीं साइबर हमलों को रोकने में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो की नई खोज मददगार साबित हुई है। दरअसल इसरो ने कम्युनिकेशन यानी संचार की एक ऐसी तकनीक का आविष्कार किया है जिससे भेजे गए संदेश किसी भी हालत में हैक नहीं किए जा सकेंगे। वैज्ञानिकों की भाषा में इस आविष्कार को क्वांटम कम्युनिकेशन सिस्टम कहते हैं। क्वांटम कम्युनिकेशन नामक इस तकनीक में किसी संदेश, चित्र या वीडियो को प्रकाश कणों में बदल दिया जाता है, जो पुराने इंटरनेट से कई गुना ज़्यादा सुरक्षित है। असल में मोबाइल फ़ोन्स और कंप्यूटर जैसे उपकरणों को कमांड देने के लिए बाइनरी कोड का इस्तेमाल किया जाता है। यह कोड एक तरह से कंप्यूटर की भाषा होती है, जो सिर्फ एक और शून्य को ही पहचानता है। जब हम इंटरनेट के माध्यम से कोई वीडियो, ऑडियो या मैसेज भेजते हैं तो वे इसी कोड से डिकोड किए जाते हैं। यह काफ़ी जटिल प्रक्रिया होती है, फिर भी हैकर्स इसे हैक कर लेते हैं, जिससे हमारी जानकारी उन हैकर्स तक पहुँच जाती है। अगर हैकर्स चाहें तो सैटेलाइट को दिए कमांड को भी हैक कर सकते हैं, उसे नुकसान पहुँचा सकते हैं। इसलिए कई देश सैटेलाइट की सुरक्षा को लेकर परेशान हैं। लेकिन पिछले दिनों इसरो ने इस नई क्वांटम कम्युनिकेशन तकनीक का प्रदर्शन अपने अहमदाबाद स्थित स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में किया। जैसा कि हमने पहले भी बताया, इस तकनीक में किसी संदेश, चित्र या वीडियो यानी वीडियो, इमेजेस और मैसेज को प्रकाश कणों यानी फोटोज़ में बदल दिया जाता है। इसे क्वांटम क्रिप्टोग्राफी कहते हैं। फिर इसे एक जगह से दूसरी जगह एक विशेष प्रकार के ट्रांसमीटर से भेजा जाता है। इस तकनीक में संदेश भेजने वाला संदेश प्राप्त करने वाले को एक की देता है और अगर की बदल गई हो तो प्रकाश कणों में से डाटा स्वतः ही नष्ट हो जाता है। तो है ना कमाल की तकनीक। डाटा भेजने वाले और रिसीव करने वाले के बीच में अगर कोई डाटा चुराने की कोशिश भी करता है तो सेंडर और रिसीवर के पास तुरंत संदेश चला जाता है कि इस डाटा को हैक करने की कोशिश की गई है।
वैज्ञानिकों का दावा है कि इस तकनीक के प्रयोग के बाद इसे कभी भी हैक नहीं किया जा सकता। पारंपरिक क्रिप्टोकरेंसी में गणित के एल्गोरिथम के आधार पर डाटा इंक्रिप्शन होता है, जबकि क्वांटम कम्युनिकेशन में फिजिक्स के नियम के आधार पर डाटा को सुरक्षित रखा जाता है। इसलिए क्वांटम क्रिप्टोग्राफी को फिलहाल तो फ्यूचर प्रूफ ही कहा जा रहा है। देखना होगा यह तकनीक कितनी सार्थक साबित होती है। साथ ही आपका क्या मानना है इस संचार तकनीक को लेकर अपनी राय ज़रूर साझा करें।